क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचेन तेंदुल कर 44 साल के हो गए हैं सचेन के बर्दे के मौके पर उनके सबसे बड़े फैन सुधीर गौतम उनका बर्दे मनाने के लिए मुंबाई पहुँचे हैं सचन के cricket से सन्यास लेने के बाद भी सुधीर मिस्यु सचन का tag बनवाई हुए cricket के मैदान पर नजर आते हैं आपको बता दें कि सचन के बरदी कर दिन उनके फैंस के लिए बेहदी खास होता है सचन के फैंस से उनके बारे में सभी खास बाते जानते ही है लेकिन सचन के सबसे बड़े फैन सुधीर के जीवन के कुछ दिलचस्प किसे ऐसे हैं जिनने सचन के फैन जरूर जाना चाहेंगे सचन के सबसे बड़े फैन के तौर पर पहचान बना चुके सुधीर बिहार के मुजफ़र फुर जिले के दामोदरपुर गाउं के रहने वाले हैं 1981 में जन में सुधीर गौतम ने 2003 से 2010 के बीच टीम इंडिया के खेले गए 150 मैचों में दर्शक के तौर पर हिस्सेदार रहे आपके जानकारी के लिए बता दें कि सुधीर ज्यादतर समय अपनी साइकल से ही भारत में खेले जा रहे मैचों में एक मैदान से दूसरे मैदान पहुंच जाते हैं यहां तक कि वो लहोर और वांगलादेश में भी साइकल पर ही मैच देखने जा चुके हैं 2011 में टीम इंडिया का वर्ड कब जीतना सुधीर के लिए और भी खास तब हो गया जब वो सचिन के साथ इस जीत के सेलिबरेशन का हिस्सा बने सचन ने खुद सुधीर को ड्रेसिंग रूम में बुलाया और इस खास मौके के सेलिब्रेशन का हिस्सा बनने का मौका दिया सबसे खास बात ये है कि क्रिकेट के प्रती अपनी दिवानगी के चलते अपनी शादी भी पोस्पोन कर दी थी सुधीर हर साल सचिन तंदुलकर का बर्दे बेहदी खास अंदाज में सेलिब्रेट करते हैं सचिन का बर्दे सुधीर उनके साथ ही सेलिब्रेट करते हैं अगर कहीं वज़े से उनकी मुलकात इस दिन सचिन से नहीं हो पाती है तो वो अपने दोस्तों के साथ केक काट कर उनके बर्दे को सेलिबरेट करते हैं NMF News के रिपोर्ट